हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका KDB LIVE news चैनल में। आज है तीन अक्टूबर 2019 तो आज के देश भर की टॉप न्यूज़ लेकर आए हैं आपके लिए। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तो चलो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज का न्यूज़। कॉल आने पर अब 45 सेकंड नहीं बजेगी फ़ोन की घंटी, घटकर इतनी हो गई। एयरटेल और वोडाफोन आइडिया ने अपने नेटवर्क से बाहर जाने वाले कॉल पर घंटी बजने का समय सीमा घटाकर अब सिर्फ़ 25 सेकंड कर दिया है, जो पहले 45 सेकंड था। आमतौर पर कॉल आने का समय बजने वाली फ़ोन की घंटी की अवधि 40 से 45 सेकंड होती थी, लेकिन अब इसे घटाकर 25 सेकंड कर दिया है। अगले 24 घंटे में इन राज्य में हो सकती है भारी बारिश। मौसम विभाग के मुताबिक दक्षिणी उत्तर प्रदेश और इससे सटे पश्चिमी बिहार के कुछ भागों में तेज बारिश हो सकती है। उड़ीसा, झारखंड और पश्चिम बंगाल सहित पूर्वोत्तर भारत के भी कुछ स्थानों पर हल्की बारिश होने की संभावना है। मौसम से जुड़ी जानकारी देने वाली निजी एजेंसी स्काई मेट के मुताबिक प्रयागराज, वाराणसी, पटना, गया, जमशेदपुर, रांची और कोलकाता के साथ पूर्वी भारत में बारिश हो सकती है। अगले चौबीस घंटे में इन जगहों पर भारी बारिश हो सकती है। सिंगल यूज़ प्लास्टिक पर पूरी तरीके से पाबंदी नहीं लगाएगी सरकार। केंद्र सरकार ने महात्मा गांधी की 150वीं जयंती पर सिंगल यूज़ प्लास्टिक पर बैन लगाने की योजना बनाई थी, लेकिन फ़िलहाल सरकार सिंगल यूज़ प्लास्टिक पर पूरी तरीके से पाबंदी नहीं लगाएगी। सरकार की योजना सिंगल यूज़ प्लास्टिक के छह आइटम पर प्रतिबंध लगाने की थी, लेकिन अर्थव्यवस्था में पहले से मौजूद सुस्ती और कर्मचारियों की छटनी की वजह से प्लास्टिक पर बैन से स्थिति और बिगड़ सकती है। इसी वजह से सिंगल यूज़ प्लास्टिक पर पूरी तरीके से प्रतिबंध नहीं लगाएगी। ज़बरदस्त मंदी की दौर से गुजर रही ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के लिए सितंबर का महीना भी सितम से भरा रहा। देश की अग्रणी ऑटोमोबाइल कंपनी बजाज ऑटो की बिक्री आंकड़े एक बार फिर से निराशाजनक रहा। सितंबर महीने में कंपनी की कुल बिक्री में 20 फ़ीसदी की गिरावट देखने को मिली है। वहीं ऑटोमोबाइल की बात करें तो घरेलू बाज़ार में इसकी बिक्री पैंतीस फ़ीसदी तक गिरावट दर्ज की गई है। वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन में हवाई जहाज़ जैसी सुविधा, ये ट्रेन आज से शुरू हो जाएगी। दिल्ली से वैष्णो देवी धाम के लिए 5 अक्टूबर से भारतीय रेलवे की दूसरी वंदे भारत ट्रेन की शुरुआत हो गई है। नवरात्र में रेलवे की तरफ़ से श्रद्धालुओं को यह बड़ा तोहफा दिया है। दिल्ली से कटरा के बीच फ़िलहाल ट्रेन से सफ़र में बारह घंटे का समय लगता है, जो वंदे भारत शुरू होने के बाद कम होकर आठ घंटे हो जाएगा। महात्मा गांधी जी की 150वीं जयंती पर Amit shah ने दिखाई संकल्प यात्रा को हरी झंडी। कहा, स्वच्छता आंदोलन बनाने वाले पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। महात्मा गांधी की 150वीं जयंती पर भारतीय जनता पार्टी देश भर में बुधवार को कई जगहों पर आयोजन कर रही है। देश की राजधानी दिल्ली में पार्टी अध्यक्ष और केंद्रीय गृह मंत्री Amit shah ने संकल्प यात्रा की शुरुआत की है। इस मौके पर उन्होंने पार्टी कार्यकर्ताओं और लोगों को संबोधित किया है। पीएम मोदी ने महात्मा गांधी जी की 150वीं जयंती पर न्यूयॉर्क टाइम में एक लेख लिखा है। इस लेख में पीएम मोदी ने लिखा है कि 1925 में महात्मा गांधी ने यंग इंडिया में लिखा है कि राष्ट्रवादी हुए बिना अंतर्राष्ट्रीय नहीं हो सकता है। पीएम मोदी ने लिखा है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर तभी पहचान बनाई जा सकती है जब देश में संगठित हो और पूरे देश एक व्यक्ति की तरह काम करे।
दीपावली, दुर्गा पूजा और छठ पूजा पर घर जाने वालों के लिए स्पेशल ट्रेनों में मिलेंगी आसानी से टिकट। जी हां, भारतीय रेलवे ने यात्रियों की सुविधा का खास ख्याल रखते हुए दुर्गा पूजा, दीपावली और छठ पूजा के लिए 25 स्पेशल ट्रेन चलाने का फैसला किया है। इन ट्रेनों में फ़िलहाल आसानी से कंफर्म सीट मिलने की उम्मीद है। अगर आप भी इन त्योहारों के मौके पर घर आना चाहते हैं तो जल्द से जल्द अपना सीट बुक करा लें। आपको बता दूं कि ये स्पेशल ट्रेन दिल्ली से लखनऊ, वाराणसी, मुजफ्फरपुर, पटना, गया, गोरखपुर, छपरा, मुंबई, पुणे, वैष्णो देवी और सहारनपुर आदि कई शहरों के बीच चलेगी। इस महीने में अलग अलग राज्यों में 12 दिन बैंक बंद रहेंगे। अगले महीने भी लंबी छुट्टी रहेगी। अक्टूबर महीने की शुरुआत के साथ ही देश का सबसे बड़ा त्योहारी सीजन शुरू हो चुका है। त्योहारी सीजन का मतलब खूब सैर सपाटा, देर सारी मस्ती और जमकर शॉपिंग। अगर आप भी ऐसे ही योजना बना रहे हैं तो ये खबर आपके लिए बेहद ही जरूरी है, क्योंकि देश में सबसे बड़ा त्योहारी सीजन शुरू होने के साथ ही अगले डेढ़ महीने बैंक में लंबी छुट्टी रहने वाली है। इस वजह से अगले डेढ़ महीने में सोलह दिन तक बैंक बंद रहेंगे। इसी माह बारह दिन तक बैंकों का अवकाश रहेगा। अक्टूबर माह यानी कि इसी महीने में बैंकों में लंबे अवकाश रहेगा। पहला लंबा अवकाश महीने के पहले सप्ताह में आ रहा है। पहले सप्ताह में 6 अक्टूबर को रविवार, 7 अक्टूबर को सोमवार को महानवमी और 8 अक्टूबर को मंगलवार को दशहरा का अवकाश रहेगा। इसके बाद दूसरा लंबा अवकाश महीने के अंत में पड़ेगा। महीने के अंत में 26 अक्टूबर को चौथा शनिवार पड़ रहा है, जबकि 27 अक्टूबर को रविवार और दीपावली पड़ रहा है। वहीं 28 अक्टूबर को गोवर्धन पूजा है, इसीलिए बैंक बंद रहेंगे। उसके बाद 29 अक्टूबर को भाई दूज की वजह से बैंक बंद रहेंगे। उसके बाद 31 अक्टूबर को सरदार वल्लभ भाई जयंती का अवकाश रहेगा। घर बैठे अपना आधार को पैन कार्ड से करें लिंक, जाने आसान तरीका। अगर आप अभी तक पैन कार्ड को आधार से लिंक नहीं कराया है तो आप घर बैठे आसानी से आधार को लिंक करा सकते हैं। आधार कार्ड और पैन कार्ड ये दोनों ही कितने जरूरी है ये तो आप जानते हैं। इस बात से भी आप पूरी तरीके से परिचित होंगे कि सरकार ने आधार को पैन कार्ड से लिंक कराना अनिवार्य कर दिया है। इन दोनों को एक दूसरे से लिंक कराने की तिथि बढ़ाकर अंतिम तिथि इकतीस दिसंबर कर दिया है। इसलिए अगर आप इससे बचना चाहते हैं तो हम आपको एक आसान तरीका बता रहे हैं, वो भी घर बैठे आप आधार को पेन से लिंक करा सकते हैं। आधार को पेन से लिंक कराने के लिए सबसे पहले आपको आयकर विभाग के आधिकारिक वेबसाइट पर यानी कि इस वेबसाइट पर जाना होगा। उसके बाद अब इस वेबसाइट में आसानी से अपने पेन को आधार से लिंक करवा सकते हैं। दीपावली से पहले 10 लाख कर्मचारी को मिलेंगे एक महीने का बोनस। 14 लाख से ज्यादा बैंक कर्मचारियों के लिए अच्छी खबर है, क्योंकि दीपावली से पहले बैंक कर्मचारियों को एक महीने का बोनस दिया जाएगा। ये तोहफा इंडियन बैंक एसोसिएशन यानी कि आईबीए ने सभी सरकारी बैंकों से कहा है कि वह जल्द बैंक कर्मचारियों और अधिकारियों को एक महीने का एडवांस एरियर दे। कच्चे तेल में आई तेजी, जाने पेट्रोल और डीजल का हाल। कच्चे तेल में तेजी के बीच ही पेट्रोल और डीजल की कीमतों में बढ़ोतरी का सिलसिला एक बार फिर से थम गया है। तेल कंपनियों ने पेट्रोल और डीजल के भाव लगातार बढ़ाने के बाद बुधवार को कोई भी बदलाव नहीं किया है। पिछले 20 साल में भारत और अमेरिका के संबंधों में नाटकीय बदलाव आया है। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा कि भारत और अमेरिका के संबंधों में पिछले दो दशक में नाटकीय बदलाव आए हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि विश्व के दो सबसे बड़े लोकतंत्रों के बीच संबंध मजबूत हो रहे हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ग्रेड बी ऑफिसर पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली है। इन पदों के लिए अप्लाई करने वाले योग्य और इच्छुक कैंडिडेट ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए कैंडिडेट को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की ऑफिशियल वेबसाइट O R G dot in पर जाना होगा। अप्लाई करने की आखिरी तारीख 11 अक्टूबर 2019 है। आप इससे पहले ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने वाले कैंडिडेट के पास दसवीं, बारहवीं और ग्रेजुएशन में साठ प्रतिशत नंबर होना चाहिए। दस महीने बाद टेस्ट खेल रहे आर अश्विन पर सचिन तेंदुलकर का बड़ा बयान। इंडियन क्रिकेट टीम दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ तीन मैचों की टेस्ट सीरीज़ का आगाज़ कर चुकी है। दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ विशाखापत्तनम टेस्ट की प्लेइंग इलेवन में भारतीय टीम में ऑफ़ स्पिनर रविचंद्रन अश्विन ने भी वापसी करने में सफल रहे हैं। भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व बल्लेबाज सचिन तेंदुलकर ने आर अश्विन को टीम इंडिया का अभिन्न अंग बताते हुए कहा कि अश्विन शीर्ष गेंदबाजों में से एक है। उन्होंने कहा कि न केवल गेंद से बेहतर प्रदर्शन किया है, बल्कि ज़रूरत पड़ने पर अहम पलों में बल्ले से भी कमाल कर दिखाया है। बिहार सरकार ने मजदूरों के लिए 3 अक्टूबर से नई न्यूनतम मजदूरी दर तय किए हैं। परिवर्तनशील महँगाई भत्ते में वृद्धि के आधार पर सरकार साल में दो बार वृद्धि होने वाली न्यूनतम मजदूरी दर बीते 1 अप्रैल 2019 को लागू हो गई थी। 1 अक्टूबर से लागू होने वाली दर में नौ रुपये से चौदह रुपये तक की वृद्धि की गई है। सरकारी नौकरी की तलाश कर रहे युवाओं के लिए पंजाब सरकार के पास एक खुशखबरी है। राज्य में बिजली विभाग में करीब 4000 पदों के लिए आवेदन मांगे गए हैं। Punjab state power corporation limited ने सहायक लाइनमैन के लिए 3500 पदों पर भर्ती निकाली है। राज्य सरकार ने इस भर्ती को लेकर अधिसूचना जारी कर दी है। जो उम्मीदवार इस भर्ती के इच्छुक है, वो आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। बिहार बाढ़ पर बोले गायक उदित नारायण, कई रातों से नींद नहीं आई। बिहार में बाढ़ की वजह से हालात क्या है ये तो आप जानते ही हैं। बाढ़ की वजह से पटना सबसे ज़्यादा प्रभावित है। इसी बीच सिंगर उदित नारायण ने बिहार में आई बाढ़ पर दुख व्यक्त किया है। त्योहारों के खास मौके पर पेटीएम द्वारा महा कैशबैक कर्नियल सेल का आयोजन किया गया है। इस दौरान भारी कैशबैक और डिस्काउंट दिए जा रहे हैं। इस सेल की शुरुआत उनतीस सितंबर को हुई थी, जो 6 अक्टूबर तक जारी रहेगी। अब कंपनी ने अपने क्रैकर डील की जानकारी दी है। इस डील के तहत रेडमी फ़ोन को निन्यानबे रुपए तक की कीमत में खरीदा जा सकता है। वहीं बजट फ़ोन की बिक्री एक रुपये में भी होगी। कंपनी ने जानकारी दी है कि क्रैकर डील्स 2 अक्टूबर यानी कि आज से लाइव होंगे और 6 अक्टूबर तक जारी रहेगा। क्या भारत पूरी तरीके से बना ओडीएफ? भारत सरकार पेयजल और स्वच्छ मंत्रालय के स्वच्छ भारत मिशन की आधिकारिक वेबसाइट के अनुसार 2 अक्टूबर 2014 से लेकर अब तक देश में 10 करोड़ से ज़्यादा टॉयलेट बनाए गए हैं, जिसके आधार पर भारत को 100 प्रतिशत ओडीएफ घोषित किया जा रहा है। सरकारी दावे के अनुसार भारत के कई राज्य बीते वर्षों से ओडीएफ श्रेणी में शामिल है। दिल्ली में दो दिन छाए रहेंगे बादल, हो सकती है बूंदाबूंदी। दिल्ली के आसमान में अगले दो दिन बादल छाए रहने की संभावना है। इस दौरान कहीं कहीं हल्की बूंदाबूंदी भी हो सकती है। इससे आमतौर पर मौसम सुहाना बना रहेगा। दिल्ली के ज़्यादातर हिस्सों में बुधवार की सुबह धूप निकली। हालाँकि दिन में धूप और छांव का खेल चलता रहा। इसके चलते मौसम और सुहाना बना रहा, लेकिन सफदरगंज स्थित मौसम केंद्र की तापमान तैंतीस डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है, जो इस मौसम का सामान्य तापमान है, जबकि न्यूनतम तापमान तेईस डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है, जो सामान्य से एक डिग्री ज़्यादा है।
दुनिया में छाई मंदी के बीच भारत का प्रदर्शन शानदार। भारत एक युवा अर्थव्यवस्था देश है और इसमें काफी क्षमताएं हैं। दुनिया भर में छाई मंदी के बीच भारत की जबरदस्त मजबूती और लचीलापन उसके शानदार प्रदर्शन को दिखाता है। ये बातें वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के अध्यक्ष बार्ज बेरेंडे ने बुधवार को कही है। बेरेंडे का कहना है कि दक्षिणी एशिया के विकास और वैश्विक आर्थिक वृद्धि को सतत बनाए रखने में भारत अहम भूमिका निभा सकता है। गोवा के सड़क परिवहन मंत्री मोविन गोडिन्हो ने ऑटो इंडस्ट्री को बूस्ट देने के लिए रोड टैक्स को 50 फीसदी तक घटाने का फैसला किया है। उन्होंने बताया कि दशहरा और दीपावली के टाइम में धीमी पड़ी इंडस्ट्री को इससे मदद मिलेगी। सरकार ने फैसला लिया है कि अक्टूबर से आने वाले तीन महीनों के लिए जो भी नए वाहन खरीदेंगे उन पर सरकार 50 फीसदी कम टैक्स लगाएगी। तो दोस्तों आज का न्यूज़ बस यहीं तक। कैसा लगा आप लोगों को आज का न्यूज़ जरूर अपना सुझाव दीजिएगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। अगर आप नए आए हमारे KDB LIVE पर तो नीचे रेड कलर का बटन होगा, वहाँ पर क्लिक कर दीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों फिर नेक्स्ट टाइम मिलते हैं।